Need study YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग F I G P semester two minor subject organic farming का एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न देखेंगे। प्रश्न हमारा है, जैविक खेती का अर्थ, परिभाषा एवं महत्व का वर्णन करें। तो इस वीडियो में हम लोग जैविक खेती या Organic Farming का मीनिंग, डिफिनेशन और इंपॉर्टेंस को देखने वाले हैं। तो इस प्रश्न के एग्जाम आने के काफ़ी चांसेस हैं, इसको आपको अच्छी तरह से पढ़ना है ताकि एग्जाम में यह प्रश्न ना छूटे। Organic farming से संबंधित semester 2 के Organic Farming से संबंधित यह मेरा पहला वीडियो है, लेकिन जल्द ही और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उपलब्ध हो जाएंगे। तो चलते हम लोग इसका आंसर देखते हैं। पहला हेडिंग देंगे जैविक खेती या Organic Farming. तो जहां तक हो सके आप इंग्लिश वर्ड यूज करने का प्रयास करिएगा, इससे आंसर अच्छा बनता है। तो पहला हेडिंग हमारा क्या होगा, जैविक खेती या Organic Farming. वैसी खेती जिसमें रासायनिक उर्वरकों तथा कीटनाशकों का उपयोग के बिना पर्यावरण को क्षति पहुंचाए बिना कृषि उत्पादन को निरंतर आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाता है, जैविक खेती कहलाता है। तो यहाँ पर जैविक खेती का परिभाषा एकदम सिंपल है, इसको आपको अच्छे तरह से समझना है। देखो, जैविक खेती वैसी खेती होती है जिसमें रासायनिक उर्वरकों का उपयोग नहीं किया जाता है, ना ही इसमें रासायनिक कीटनाशकों का उपयोग किया जाता है। जैसे फसल में कोई कीड़ा लग गया तो कीड़ा को हटाने के लिए हमें कोई रासायनिक विधि का प्रयोग नहीं करना है, इसमें हमें ऐसी प्राकृतिक विधि का उपयोग करना है जिससे वह कीड़ा भी मर जाए और फसल को भी नुकसान ना हो। साथ ही साथ जो कृषि उत्पादन होगा वह निरंतर रूप से आगे बढ़ते रहेगा, इसे ही जैविक खेती कहा जाता है। तो इसको आप समझ गए होंगे, नहीं समझे तो अभी इसको हम लोग अच्छी तरह से समझते हैं। आगे है, दूसरे शब्दों में वैसी खेती जिसमें रासायनिक उर्वरकों तथा कीटनाशक दवाओं का उपयोग नहीं किया जाता है, पर्यावरण को क्षति नहीं पहुंचाया जाता है तथा कृषि उत्पादन को निरंतर आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाता है, जैविक खेती कहलाता है। तो इसको मैंने उपयुक्त में आपको बता दिया, उसी को मैंने इसको फिर से लिख दिया है ताकि जो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। जैविक खेती का मतलब है ऐसी खेती जिसमें रासायनिक दवाओं का उपयोग नहीं किया जाता है। जैसे फसल में बहुत सारे कीड़ा लगते रहते हैं या फसलों का ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए हम लोग क्या कर देते हैं, रासायनिक उर्वरक जो होता है या रासायनिक खाद होता है, रासायनिक जो दवाएं होती है उसका प्रयोग कर देते हैं। इससे उत्पादन तो अच्छा होता है लेकिन इससे पर्यावरण को काफ़ी नुकसान होता है। तो हमें ऐसी खेती को अपनाना है, ऐसे तरीकों को अपनाना है जिससे पर्यावरण को नुकसान ना हो, पर्यावरण के लिए अनुकूल हो, यही जैविक खेती कहलाता है। और इससे जो उत्पादन होता है निरंतर रूप से धीरे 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 एकदम बढ़ते रहता है। आगे है, इस प्रकार से जैविक खेती एक ऐसी प्रणाली है जो मानव, पशु स्वास्थ्य और पर्यावरण के लिए अनुकूल होती है, जिसमें मृदा, पशु, उद्यान और वातावरण का विशेष ध्यान रखा जाता है। इसको देखो अच्छी तरह से समझना है आपको। जैविक खेती के यहाँ पर साफ साफ मतलब है ऐसी खेती करना है जिससे पर्यावरण को नुकसान ना हो, यानी कि ना केवल पर्यावरण को बल्कि विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, कीड़े मकोड़े, पशु, मानव स्वास्थ्य और जितने भी मतलब पेड़ पौधे हो गए हैं सभी के लिए लाभदायक हो। इस खेती को ही क्या कहा जाता है, जैविक खेती कहा जाता है। इस खेती में मृदा, पशु, उद्यान और वातावरण का विशेष ध्यान रखा जाता है। मृदा कहने का मतलब है यदि हम रासायनिक उर्वरक का उपयोग कर रहे हैं तो रासायनिक उर्वरकों के उपयोग से जो मृदा होती है इसकी उत्पादन क्षमता कमज़ोर हो जाती है, बंजर बनने लगती है धीरे धीरे भूमि। लेकिन यदि हम जैविक खेती करते हैं तो इससे क्या होगा, मृदा की जो उत्पादकता होगा दिनों दिन या सालों साल एकदम धीरे धीरे बढ़ती रहता है, कम नहीं होगा जैविक खेती करने से, बल्कि यह दिनों दिन लगातार बढ़ती रहता है। तो इसको आप समझ गए होंगे। दो चार बार आपको अच्छी तरह से पढ़ना है, इसको नोट कर लेना है, दिमाग में एकदम धंस जाएगा। नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आपको देना है जैविक खेती का अर्थ, यानी अब हम लोग देखेंगे जैविक खेती का क्या अर्थ है, क्या इसका मीनिंग है। ठीक है, जैविक खेती के अर्थ को निम्न प्रकार से समझा जा सकता है। तो चलते हम लोग जैविक खेती के अर्थ को समझते हैं। पहला हमारा है पर्यावरण के अनुकूल। जैविक कृषि पर्यावरण के अनुकूल एक ऐसी कृषि प्रणाली है जिसमें रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग नहीं किया जाता है। दूसरे शब्दों में रसायन मुक्त खेती करना ही जैविक खेती का अर्थ है। तो देखो, जैविक खेती का पहला अर्थ क्या है, पर्यावरण के अनुकूल, यानी ऐसी खेती करना है जो पर्यावरण के लिए अनुकूल हो। तो पर्यावरण के लिए अनुकूल तभी होगा जब हम खेती में रासायनिक उर्वरकों या रासायनिक कीटनाशकों का उपयोग नहीं करेंगे, अर्थात रसायन मुक्त खेती करना ही जैविक खेती का अर्थ है। तो इसको आप समझ गए होंगे। जैविक खेती का पहला अर्थ क्या है, पर्यावरण के लिए अनुकूल, यानी वैसी खेती जो पर्यावरण के लिए अनुकूल है वही जैविक खेती का अर्थ है। नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं दूसरा पॉइंट है सतत विकास। जैविक खेती अस्थायी या सतत विकास पर आधारित एक ऐसी खेती है जो भूमि की उर्वरता शक्ति को बनाए रखती है तथा भविष्य के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करती है। देखो यहाँ पर जैविक खेती का दूसरा अर्थ क्या है, सतत विकास है। सतत विकास कहने का मतलब है ऐसी खेती करना है जिससे क्या है, वर्तमान में जो है ना विकास की गति बना रहे, पर्यावरण को नुकसान ना हो तथा आने वाली पीढ़ियों के लिए भी लाभ पहुंचे, इसी को ही सतत विकास कहा जाता है। आगे है अर्थात ऐसी खेती जिससे भूमि की उर्वरता शक्ति निरंतर बढ़ती रहे तथा भविष्य में कभी भी खाद्य या फसल संकट उत्पन्न ना हो, यही जैविक खेती के अर्थ को दर्शाती है। तो यहाँ पर जैविक खेती के दूसरे अर्थ को एकदम साफ साफ देखा जा सकता है, सतत विकास। सतत विकास कहने का मतलब है जो भूमि की उर्वरता शक्ति होगा वह निरंतर रूप से बढ़ते रहे। देखो यदि हम रासायनिक उर्वरकों का उपयोग करेंगे तो जो भूमि की उर्वरता शक्ति होगी वह समाप्त हो जाएगी। तो इससे क्या होगा, जो उसकी भूमि की उर्वरता शक्ति समाप्त हो जाएगी तो अनाजों का उत्पादन नहीं हो पाएगा, यानी जो हमारा जो भविष्य आएगा वह हमारे लिए मतलब कहीं ना कहीं संकट उत्पन्न कर सकता है। तो इस प्रकार से सतत विकास करने का मतलब है ऐसी खेती करना है जिससे भूमि की जो उर्वरता शक्ति होगी वह निरंतर रूप से बढ़ती रहेगी, जिससे अनाजों का उत्पादन भी लगातार बढ़ता रहेगा और भविष्य के लिए हमारे लिए खाद्य सुरक्षा भी निरंतर रूप से बढ़ता रहेगा। यही सतत विकास का अर्थ है। तो आप समझ गए होंगे, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए, दो चार बार पढ़ लीजिए, आप समझ जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट अब हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपको देना है जैविक खेती की परिभाषाएं, यानी विभिन्न संगठनों के अनुसार जैविक खेती के क्या परिभाषाएं हैं, उन्होंने जैविक खेती को किस प्रकार परिभाषित किया है, इसे देखेंगे। पहला पॉइंट हमारा है संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन एफ ए ओ के अनुसार। इनके अनुसार जैविक खेती एक पारिस्थितिक प्रणाली है जो पर्यावरण, सामाजिक और आर्थिक दृष्टि से स्थिर है। तो यहाँ पर जो संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन है एफ ए ओ, इनका मानना है कि जैविक खेती एक पारिस्थितिक प्रणाली है जो पर्यावरण, सामाजिक और आर्थिक दृष्टि से स्थिर है। तो यहाँ पर जिस प्रकार से परिभाषा लिखा हुआ है उसको आपको सेम लिखना है, क्योंकि जो परिभाषा होता है या कथन होता है, स्टेटमेंट होता है, उसको चेंज नहीं किया जा सकता है। तो इसको आपको एग्जाम में सेम लिखना है ताकि जो परिभाषा होगा उसको अच्छा तरह से आपको मार्क्स मिलेगा। आगे है एफ ए ओ, एफ ए ओ का फुल फॉर्म है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ जो अभी हम लोग एफ ए ओ देखा, इसका फुल फॉर्म क्या है? Food and agriculture organisation. तो इसको ध्यान में रख लीजिएगा, एक नंबर में प्रश्न में आ सकता है एफ ए ओ का फुल फॉर्म बताइए, तो इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Food and agriculture organisation. तो यह पहला परिभाषा था। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, दूसरा पॉइंट है I F O A M, यानी जैविक खेती की दूसरी परिभाषा I F O M के अनुसार देखते हैं हम लोग। अंतर्राष्ट्रीय जैविक कृषि संगठन I F O M जैविक खेती को एक आलोचनात्मक और सतत प्रणाली के रूप में परिभाषित करता है। तो जो यहाँ पर I F O A M है, यह एक अंतर्राष्ट्रीय जैविक कृषि संगठन है। इनका मानना है कि जैविक खेती एक आलोचनात्मक और सतत प्रणाली है। इस तरह से आप लिख सकते हो, जो भी यहाँ लिखा हुआ है उसको एकदम सेम लिखना है एग्जाम में, ठीक है। इसको आपको एकदम लिख लेना है और दो चार बार एकदम प्रयास करते रहना है इस तरह की एकदम सेम लिखने का। आगे हम लोग देख लेते हैं I F O A M का फुल फॉर्म। तो इसका फुल फॉर्म होता है international federation of organisation agriculture movements. तो इसको जो भी फुल फॉर्म मैं बता रहा हूँ इसको आपको ध्यान में रखना है ताकि एग्जाम में आए तो उसको अच्छी तरह से लिख पाओगे। नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं, तो यहाँ पर जो था ना, यह जैविक खेती की परिभाषा था, दो परिभाषा मैंने आपको बताया है। इसको एकदम दोनों परिभाषा को अच्छी तरह से रट लेना है और एकदम एग्जाम में एकदम सेम लिख देना है। नेक्स्ट पॉइंट आपको देना है जैविक खेती का महत्व या विशेषताएं। तो आपके एग्जाम में जैविक खेती का महत्व पूछे या विशेषताएं, दोनों का आंसर सेम होगा, क्योंकि जैविक खेती का जो महत्व है वही इसकी विशेषता है, या इसकी जो विशेषता है वही जैविक खेती का महत्व है। तो दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, इसलिए दोनों का आंसर सेम होगा। पहला हेडिंग हमारा है प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण। जैविक खेती में प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण पर जोर दिया जाता है, अर्थात जैविक खेती में प्राकृतिक उर्वरकों का प्रयोग करने से जल, मिट्टी और वायु संरक्षित रहते हैं। तो देखो, जैविक खेती का पहला विशेषता या महत्व क्या है? प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण। जो जैविक खेती होता है वह प्राकृतिक संसाधनों जैसे जल, मिट्टी, वायु, इन सभी का संरक्षित करता है। कैसे संरक्षित करता है? जैविक खेती में रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग नहीं होता है, इसमें प्राकृतिक खादों का ही उपयोग किया जाता है, जिससे जो जल होता है यह दूषित नहीं हो पाता है, मिट्टी की उर्वरता शक्ति बनी रहती है तथा वायु भी क्या होता है, एकदम शुद्ध होता है। तो जैविक खेती प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करता है, यह इसकी पहली विशेषता है। नेक्स्ट पॉइंट अब हम लोग देखते हैं। दूसरा पॉइंट है उत्पादकता का बढ़ना। जैविक खेती उत्पादन के मामले में बहुत सहायक होती है। यह खेती भूमि के स्वास्थ्य को बढ़ाती है, जिससे फसलों की उत्पादकता में वृद्धि होती है। देखो, इसको अच्छी तरह से समझना है। जो जैविक खेती होता है इसमें प्राकृतिक संसाधनों या प्राकृतिक उर्वरकों का उपयोग किया जाता है, जिससे जो इसकी भूमि की क्षमता होती है, ठीक है, इसकी उर्वरता क्षमता धीरे धीरे बढ़ती जाती है, जिससे उत्पादन अधिक से अधिक होता है, तो इससे किसानों को अधिक से अधिक लाभ होता है। तो जैविक खेती उत्पादन को बढ़ाता है, इसको समझ गए होंगे, यह इसकी दूसरी विशेषता था। तीसरा पॉइंट है बेहतर स्वास्थ्य। जैविक खेती मनुष्य, पशु और सभी जीव जंतुओं के स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। यह केमिकल से रहित होते हैं, जिसके उत्पादों के सेवन से सभी का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। देखो, इसको अच्छे तरह से समझना है। जो जैविक खेती होता है वह पूरी तरह से प्रकृति या प्राकृतिक पर्यावरण पर आधारित होता है। इसमें किसी प्रकार का कोई केमिकल्स का उपयोग नहीं किया जाता है, जिससे जो अनाज उत्पादित होता है एकदम शुद्ध होता है। इसके सेवन करने से सभी का स्वास्थ्य, विभिन्न प्रकार के कीड़े मकोड़े, पशु, यहाँ तक कि मानव का भी जो स्वास्थ्य होता है एकदम अच्छा रहता है।
तो जो जैविक खेती होता है यह सभी को बेहतर स्वास्थ्य प्रदान करता है। यह तीसरी विशेषता था। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। चौथा पॉइंट है सामुदायिक विकास। जैविक खेती स्थानीय समुदाय के विकास में मदद करती है, क्योंकि जैविक खेती से स्थानीय उत्पादों की मांग बढ़ती है, जिससे उनका विकास होता है। देखो, सामुदायिक विकास करने का मतलब है जो जैविक खेती होता है स्थानीय स्तर पर काफ़ी बढ़ चढ़ कर किया जाता है। चाहे किसान छोटी हो या बड़ी, यदि वे जैविक उत्पादों का उत्पादन करते हैं तो उनको अच्छा खासा लाभ होगा, जिससे उनका विकास होगा। क्योंकि आज के समय में जिस प्रकार से रासायनिक उर्वरकों का दुष्प्रभाव देखने को मिल रहा है, प्रत्येक परिवार चाहता है कि हमें इस प्रकार की सब्जियां फलों का सेवन करना है जिससे मेरे और मेरे परिवार के स्वास्थ्य के लिए अच्छा हो। तो प्रत्येक कोई क्या चाहता है, हमें अच्छे से अच्छे फल या सब्जियां मिले, ताज़ी सब्जियां मिले। तो ऐसे में स्थानीय स्तर के छोटे किसान भी अधिक जैविक पदार्थों का उत्पादन करते हैं तो उनको अच्छी खासी लाभ होगा और उनका विकास होगा। तो इसको अच्छी तरह से समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, जैविक खेती का अगला विशेषता है संतुलित पर्यावरण। जैविक खेती में रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग लगभग ना के बराबर होता है, जिससे पर्यावरण में जहरीले तत्व नहीं फैल पाते हैं और इस प्रकार से जैविक खेती से पर्यावरण स्वच्छ और संतुलित बनी रहती है। देखो, जो जैविक खेती होता है मैंने आपको पहले ही बता दिया, इसमें किसी प्रकार का कोई भी रासायनिक उर्वरक या केमिकल्स का उपयोग नहीं होता है, जिससे रासायनिक उर्वरकों का जो दुष्प्रभाव होता है वह पर्यावरण में नहीं फैल पाता है। इससे पर्यावरण को नुकसान नहीं होता है और पर्यावरण संतुलित और सुरक्षित रहती है। इसको समझ गए होंगे, जो जैविक खेती है इसे पर्यावरण संतुलित रहती है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, छठा पॉइंट है अनुकूल जलवायु। उपयुक्त के अलावा जैविक खेती अनुकूल जलवायु परिवर्तन का समर्थन करती है, जिससे जैविक खेती के अनुकूल प्रणालियों के विकास में मदद मिलती है। देखो, यहाँ पर जो अनुकूल जलवायु है इसका मतलब है कि यदि आप जैविक खेती करते हैं तो जिस प्रकार का वातावरण है, जिस प्रकार का जलवायु है, जैविक खेती करने से वह अपने लिए अनुकूल जलवायु का निर्माण कर लेगी, इससे फसलों का उत्पादन हो जाएगा। ठीक है, तो यह था जैविक खेती का छठा महत्व या विशेषता, अनुकूल जलवायु का निर्माण करना। नेक्स्ट पॉइंट आपको देना है निष्कर्ष। निष्कर्ष में आपको लिखना है, इस प्रकार से कहा जा सकता है कि आज के समय में रासायनिक खेती से अनाजों की उत्पादकता तो बढ़ी है, लेकिन इससे पर्यावरण, विभिन्न प्रकार के जीव जंतु तथा मनुष्यों के स्वास्थ्य को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। अतः हमारे और हमारे आने वाली पीढ़ियों का स्वास्थ्य अच्छा रहे, भूमि की उर्वरता शक्ति बने रहे तथा पर्यावरण स्वच्छ और सुरक्षित रहे, इसके लिए जैविक खेती का हमारे जीवन में काफ़ी महत्व है। तो देखो, आज के समय में रासायनिक उर्वरकों के उपयोग से उत्पादकता तो बढ़ जाती है, हमारी आवश्यकता तो पूरी हो जाती है, लेकिन इससे है ना काफ़ी नुकसान पहुंचता है। पर्यावरण के साथ साथ से विभिन्न प्रकार के जीव जंतु मनुष्य के स्वास्थ्य को काफ़ी प्रभावित करता है। अतः इन्हीं समस्याओं से बचने के लिए हमारे और हमारे आने वाली पीढ़ियों का स्वास्थ्य अच्छा रहे, हमें अच्छा खासा उत्पादकता लगातार मिलते रहे, भूमि की उर्वरता शक्ति बने रहे, इसीलिए जो जैविक खेती है इसका हमारे जीवन में काफ़ी महत्व है। तो इस प्रकार से आपको निष्कर्ष में लिख लेना है। वीडियो अच्छा लगा है तो एक प्यारा सा कमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।